होसिंग बोट कॉलोनी वाड 23 में घरों के सामने पेवर ब्लॉक लगाने गढ़ा खोद कर तारे बन कर दिया गया है। सड़क किनारे गढ़ा होने से दो पहिया चालकों के साथ बच्चे साइकलों से गिर कर अनिंत्रित होकर गिर रहे हैं। साथ ही उर्ती धुन रहागीरों क को परिशान कर रखा है। होसिंग बोट कॉलोनी वाड 23 में लगभक सभी इस्थानों पर सड़क डामरी करण के साथ पेवर ब्लॉक लगाने का कार अंतिम चरण में हैं। लेकिन वाड 23 में कुछ इस्थानों में पेवर ब्लॉक लगाने लंबे समय से गढ़धा खोद कर छोड़ दिया गया है। छूटे हुए इस्थान के आगे और पीछे पेवर ब्लॉक लगा दिये गए हैं। गढ़धा खोद कर कारे को बंद कर दिये जाने से घरों के आगे गढ़धा होने से लोग परिशान हैं। दो पहिया चालकों के साथ सैकल चला रहे बच्चे इन गढ़धों में अनियंत्रित होकर गिर रही हैं। साथ ही गढ़धे के कारण निकली मट्टी से हर वक्त उर्ती धूल ने इस्थानी रहवासियों को परिशान कर रखा है। इस्थानी लोगों ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी। और बहुत ज़्यादा दुर्गटना यहां होई हैं बच्चे साइकल से भी बहुत गिरे हैं और दश्ट इतना हो रहा है कि सब फेफडे में बिमारियां सास लेने में तकलीफ हो रही है। ग्यारा सोपे भी हम लोगों ने कॉल करके रोड़ सफाई के लिए निदान में बुला था। अगर उन्होंने मेसेज डाल दिया है कि आपका कारे हो गया परन्तु यहां कोई कारे नहीं हुआ है। आपको जैसा दिख रहा होगा यहां पे। दिवाली के असपा से काम चालू किया गया था। लेकिन क्या है काम पार्शतों के वज़े से रुख गई है और यहां काम का विकास बिल्कुल नहीं हो रहा है। और शुनाओं के समय हम को ओड़ दो ओड़ दो करके आते हैं मांकीन के लिए। इतने हो गया है ह। मतलब बोलना ही नहीं चाहिए की कार में मतलब काम को अधम लापर वही से बिल्कुल वह पिया जा रहा है। पारसति में इसमें बिल्कुल आपर वही किया गया है और काम जारी-जारी करेंगे और अच्छे से काम होनी चाहिए हमारा यही जंदे से इसमें कहीं इंकार नहीं है कि निगम ने जो विकास के एतिहासिक काम हांसिंग बोर्ड में अभी किये हैं पिछले 15-20 सालों में या कहिए कि हाउसिंग बोर्ड के जन्म से आस्तक नहीं हुए इसमें कहीं इंकार नहीं है लेकिन यह भी उतनी सच्छा ही है कि कुछ एक जगहों पर अभी कई जगहों पर तो अच्छा विकास चल ला है लेकिन कुछ जगहों पर अचानक बिना कारण अच्छी खासी है जो है रोड बन रही है पेवर टाइस की कारण रुक्की हुई है अगर संग्यान ले ले तो मुझे लगता है कि दो दिन का काम है और लोगों को रहात मिलेगे और लोगों को बड़ा अच्छा महसुच होगा मैं निगम से पिशासन से महापाउर से चाहता हूँ कि वे अपनी जगरुक्ता दिखा के इस काम को अभीलम शुरू करें मुझे लगता है कि दो दिन में ठीक हो जाएगा और सारे लोग यहां धन्यवाद ज्यापित करने के लिए नगर निगम कारेला तक जाएगा हम चाते हैं कि उनसे निवेदेन है कि जल से जल इसको बनवाए पर्सानी बहुत सारे दूल भी जाता है मिटी भी जाता बच्छे लोग भी गड़ोड़े हुए गिरते रहते हैं चोड़ी चोड़े बच्छे है बहरा लोगों को रहात देने अधूरे कारे को पूर्ण किये जाने की जरूरत है जिससे इस्थानी लोग रहात की सांस ले सके हैं ग्रेंड एशियन न्यूस के लिए संजय दुवे